एक गाउं में दोपर के समय एक जवान सुंदर महिला कोई पर पानी भरने गई उसी समय एक आदमी उसके पास आया और उससे पीने के लिए पानी मागा उस महिला ने बिना एक पल भी सोचे उससे पानी पिला दिया पानी पीने के बाद उस आदमी ने महिला को कुछ अलग ही नजरों से देखा और बोला क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ महिला थोड़ी हड़ बड़ाई और डरे हुए सवर में बोली हाँ पूछिए वो आदमी बोला क्या आप बता सकती है कि वो भगवान भी एक इस्त्री का चरित्र क्यों नहीं बना सकता उस आदमी कितना पूछते ही महिला जोड़ जोड़ से बचाओ बचाओ करके चिल्लाने लगी महिला के आवाद सुनते ही गाओं के लोग अपने हाथों में लकडियां लेकर उसके तरप आने लगे ये देखKAR आदमी डर गया और बोला आप क्यों चिल्ला रही हैं आप ऐसा क्यों कर रही हैं मैं आपको अच्छी और इज्यदार महिला समझ रहा था महिला ने कहा मैं इसलिए चिला रही हूँ ताकि लोग यहां आए और तब तक मारे जब तक तक तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर ना आ जाए आदमी उसकी ये बाते सुनकर और भी ज़्यादा डर गया और महिला से सर जुका कर मापी मांगने लगा तब ही महिला ने उसके घड़े का पानी अपने आप पर डाल लिया और खुद को पुरा गिला कर लिया थोड़ी ही देर में गाउवाले महां पहुँच गए और महिला से पुछने लगे क्या हुआ आप क्यों चिला रही थी मैला ने कहा मैं थोड़ी देर पहले इस कुए में गिर गई थी अगर ये आदमी मुझे नहीं बचाता तो शायद मैं मर जाती उसकी ये बात सुनते ही सभी गाउवालों ने उस आदमी की बड़ी तारीब की उसे धन्यवाद दिया और उसका अच्छे से आदर सतकार किया उस मैला के घर वालों ने उसे तोफे भी दिये जब सभी गाउवाले वहाँ से चले गए तब उस आदमी ने उस मैला से पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया? फिर मैला ने उसे सिर्फ एक ही वाक्य कहा कि अब आप शायद समझ गए होंगे कि इस्तरी क्या होती है, इस्तरी का चरीतर क्या होता है, दोस्तों अगर आप अभी भी नहीं समझे हैं, तो मैं समझा देता हूँ कि इस्तरी और इस्तरी का चरीतर ऐसा ही होता है, अगर आप उसे कश्ट देंगे, उसकी इज़त नहीं करे उसे बुरा फिल कराएंगे तो आपका मान प्रतिष्टा सुक चैन सब छीन सकती हैं और आप उसकी इज़त करेंगे उससे अच्छा वर्ताव करेंगे उसको संबान देंगे तो वह आपको मौत के मुझ से भी बचा कर बाहर लाएगी तो दोस्तों मैं उम्मिद करता हूं कि आ